हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है राजेश और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल TECH VLOG MANTRA मेरे साथ। अगर आपसे कोई अचानक से आपका फ़ोन मांग ले, आज के टाइम में तो फ़ोन इतना ज़बरदस्त आपका पर्सनल डायरी की तरह हो चुका है कि अगर आपसे कोई कोई भी बंदा अगर आपसे कोई फ़ोन मांग लेता आपका एक सेकंड के लिए भी, तो आपके अंदर एकदम से धुक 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 शुरू हो जाती है। कोई भी हो, मैं भी हूँ चाहे कोई और भी हो, अगर किसी का भी कोई फ़ोन मांग लेता तो अचानक से उसको ये लगता है यार अभी फ़ोन दूंगा, पता नहीं क्या क्या कंटेंट है मेरे फ़ोन के अंदर, तो कोई सामने वाला उसको देख सकता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए मैं आपको एक फ़ीचर बता रहा हूँ जिससे आपको सिर्फ वो फीचर जैसे ही आप ऑन करेंगे तो सामने वाला बंदा सिर्फ वही चीज़ देख पाएगा जो आप उसको दिखाना चाहते हैं, या फिर जिस पर्पज़ के लिए सामने वाले ने फ़ोन मांगा है उस ऐप के अलावा वो कुछ भी आपके फ़ोन के अंदर नहीं देख पाएगा। तो ये फीचर आपके लिए काफ़ी उपयोगी सिद्ध हो सकता है। तो इस फीचर के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखना है। चलिए आरंभ करते हैं इस वीडियो का, पूरा देखना इस वीडियो को अंत तक। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ ये पिनिंग वाला जो ऑप्शन है आप कैसे अपने फ़ोन के अंदर इनेबल कर सकते हैं। मैं जो यूज़ कर रहा हूँ ओप्पो का F eleven pro, जैसे मैंने कई बार अपने वीडियोज़ में बताया है। और सेटिंग में जैसे हम जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा डिवाइस एंड प्राइवेसी का ऑप्शन। मेरे फ़ोन के अंदर यहाँ पे आपको पिनिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्क्रीन पिनिंग का। तो यहाँ पे आपको अलग से ऑप्शन दिखाई दे रहा है। और आ, कुछ फ़ोन्स के अंदर दोस्तों पिनिंग का ऑप्शन बाय डिफ़ॉल्ट ऑन ही रहता है, वो अलग से ऑप्शन नहीं रहता। और कुछ फ़ोन्स के अंदर सिक्योरिटी वाला जो टैब रहता है उसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा ये ऑप्शन। तो जो ऑप्शन जैसे आपके पास कोई भी बंदा है और किसी ने आपका फ़ोन मांग लिया तुरंत से और आप अपना काम कर रहे हैं या कुछ भी है, तो कुछ लोगों की आदत होती है ताका झाकी करने की। जैसे ही आपने उनको फ़ोन दिया किसी चीज़ पर्पज़ से, कोई चीज़ उनको नीड थी किसी चीज़ को यूज़ करने की, तो फिर वो क्या करते हैं, वो काम ख़त्म करने के बाद बाकी ऐप्स के अंदर आपके झांकना शुरू कर देते हैं अगर आपका पासवर्ड खुला मिल गया तो। तो इस चीज़ से बचने के लिए तो ये पिनिंग का ऑप्शन बेस्ट है, आप ट्राई ज़रूर करिए अगर अगर आपके फ़ोन में है या सपोर्ट करता है तो। तो जैसे अभी हमने मान लीजिए कोई भी ऐप हमारे फ़ोन के अंदर बहुत सारी खुली हुई है और मेरे से किसी ने मांग लिया फ़ोन और मैं सिर्फ उसको एक ही ऐप जो उसने काम करना है, जिस ऐप में उसने काम करना है सिर्फ वही ओपन कर पाए वो। तो जैसे अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये मल्टीटास्किंग वाला मैंने टैब पे क्लिक किया और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि जितनी भी ऐप्स खुली हैं आपके फ़ोन में, तो यहाँ पे जो भी ऐप जिसको जिसके अंदर काम करना है सामने वाले बंदे को सिर्फ वही ओपन रहे। तो ये ऊपर आप थ्री डॉट थ्री लाइंस जो हैं इसके ऊपर जैसे आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा पिन का ऑप्शन। यहाँ पे पिन का ऑप्शन है तो इसके ऊपर जैसे आप टैप करेंगे तो स्क्रीन के ऊपर सिर्फ और सिर्फ यही सेटिंग का ऑप्शन ही उसके सामने खुला रहेगा। वो बैक करे मिनिमाइज़ करे, मल्टीटास्किंग वाला बटन टैप करे, ऊपर से नीचे नहीं कर पाएगा। तो कोई ऐसा ट्राई करता है दोस्तों कि लॉक वापस से पावर बटन दबा के वापस से ऑन करता है तो हट जाएगा ये चीज़, ऐसा नहीं है। ये तब भी एज इट इज़ काम करती रहेगी, उसके सामने से ये नहीं हटेगी। और अगर उसने हटा भी दी, एक मिनट के लिए हटाने का लिए यहाँ पे ऑप्शन आता है कि आप बैक बटन और जो आपका मल्टीटास्किंग वाला बटन है इसको एक साथ दबाते हैं तो ये अनपिन हो जाएगी स्क्रीन। लेकिन अनपिन होते ही अगर आपके फ़ोन के अंदर ऑटोमेटिक लॉक लगा हुआ है तो उसके सामने लॉक आ जाएगा, जिसका पासवर्ड सिर्फ आपको ही पता है, उसको आपसे ही ये ओपन करवाना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, ये चीज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपके फ़ोन के अंदर सिर्फ अगर कोई मांगता है तो आपके पर्सनल डाटा जो है सिक्योर रहता है, उसके अंदर कोई ताका झांकी नहीं करेगा, कोई देख नहीं पाएगा आपके पर्सनल डाटा को। तो इसका इस्तेमाल ज़रूर करिए। कुछ फ़ोन्स के अंदर ये सपोर्ट शायद ना भी करे, ये ऑप्शन आता ही ना हो, लेकिन जिनके अंदर स्क्रीन पिनिंग का ऑप्शन सेटिंग में ना मिले तो उनके फ़ोन के अंदर एक बार ट्राई ज़रूर कर लें। मल्टीटास्किंग वाले बटन पर जैसे ही जाएंगे तो उनको थ्री डॉट पे टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको शायद ये पिन वाला ऑप्शन बाय डिफ़ॉल्ट मिल जाएगा, आपको अंदर से ऑन करने की शायद ज़रूरत ना पड़े। तो एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा इस ऑप्शन को, काफ़ी अच्छा है ये। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही। तो कैसा लगा दोस्तों ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, शेयर ज़रूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना, बेल नोटिफिकेशन के लिए भी ज़रूर दबाना ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन जो हैं वो आपको हमेशा मिलते रहें और हम लोग ऐसे ही एक दूसरे के साथ जुड़े रहें। तो अगर कोई मेरे से कोई कांटेक्ट करना चाहता है, किसी को वीडियो से रिलेटेड कोई इशू है, कोई भी चीज़ में मैं टेक्निकली बता रहा हूँ, अगर उसको करने में कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट कर सकता है, या फिर इंस्टा पे भी मेरे को फॉलो करके वहाँ पे मैसेज कर सकता है, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। इसके साथ ही साथ आपको टेलीग्राम का भी चैनल मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, तो वो भी आपको फॉलो करना चाहिए और वहाँ पे भी मैं काफ़ी सारी जो है टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करता रहता हूँ, तो उसका भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो बस दोस्तों, इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही। बने रहिए TECH VLOG MANTRA के साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।